गुड बारिंग जेहिंद वंदे मातरम साथियों डिफेंस एजुकेशन से आर्पी अप कॉंस्टेबल फाइर्मैन के लिए मैथामेटिक के कुछ इंपोर्ट एंड क्यूशन्स लेके आचुकी है मैथामेटिक के पुल 10 questions करेंगे हम कितने questions करेंगे 10 questions करेंगे सभी important important questions है एडियो को शुरूश लेकर एंड तक देखेंगे तब आपको पता चलेगा कि परिक्षा के अंदर किस परकार से प्रस्ट न पूछी जाते हैं और दोस्तों अगर आपको CISF Constable Fire प्रिक्षा का कोस्ट जोइन करना चाहते हैं तो हमारी टीम के दोरह 1000 विद्यार्थियों के लिए विशेश छूट 80% का डिसकांट मात्र 599 रूपे के अंदर है यह 15 फरवरी रात 12 बज़े तक आफर चल रहा है जिस किसी अभियार्थियों को जोइन करना है तो जल्दी से आप हमें वर्ट से मैसेज कर लिजिए पैमेंट फॉन पे गूगल पे या नीचे हमारा अप्लिकेसिन मिलेगा वहां से आप भी डाउनलोड कर सकते हैं क्लास से शुरू हो चुकी है रिजिनिंग का आदे से ज़्यादा कोर्स हो चुका है वहां पर तो आप जल्दी से जोइन कीजिए और पूरा कोर्स का लाव उठाएंगे तो दोस्तों यहाँ पर क्योशन्स आपके सामने है इस प्रस्न का उत्तर हम करते हैं वीडियो को लाइक करेंगे इस चैनल पर पहली बार तो सस्क्राइब कर लिजिए मैथामेटिक के क्योशन्स देखे किस परकार से आपके प्रिक्सा के अंदर पूछ जा रहे हैं देखे पहला क्योशन्स आपके सामने है देखे सवाल क्या कह रहा है साधारन ब्याज किसी दर्ग पर A ने 6000 रुपे B को दो वर्स के लिए तथा 1500 रुपे C ने चार वर्सों के लिए उधार दिये दोनों ने कुल मिला कर 900 रुपे ब्याज प्राप्त किया तो दोस्तों इसको हमें क्या ग्याद करनी है ब्याज की दर बोले तो आर आपको ग्याद करनी है पहली कंडिशन बात करें 6000 रुपे साधान ब्याज इंटू दो इंटू आर बढ़ना 100 प्लस फिर कितना है 1500 पंद्रा सो इंटू चार इंटू आर बराबर 100 और दोनों का अंत ब्याज कितना है दोस्तों ब्याज इन दोनों का कितना 900 रुपे ब्याज कितना रुपे ब्याज है 900 रुपे ब्याज है दोस्तों दो जिरो से दो जिरो कट गएंगे तो यहाँ पर 120 और प्लस दो जिरो से दो जिरो कट जाएंगे उसके बाद में 15 चौक साथ और बराबर 900 वेरी इंपोर्टेंट क्यूसन से प्रस्न को कीजिए अब दोस्तों आर और आर को आप दोनों को जोड लीजिए तो कितना हो गया एक सो असी आर एक सो सी आर बराबर 900 आर बराबर 900 बटा एक सो असी तो जीरो में से जीरो अठारा का बाग कितनी मार चला जाएगा पांच परसंट कुल कितनी मार आएगा पांच बाग कर जाए तो इस प्रस्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा पांच परसंट क्या हो लिए आया तब आपको प्रस्न का उतर आसानी से मिल जाए चलिए को ब्रस्न देखेंगे प्रस्न क्या कह रहा है तीस पैन पिच्छत्र पैंसिल का कुल मिली है पांसुद दस रुपए हैं तो दोस्तों एक पैंसिल का औरसुत मुली है दो रुपए हैं तो एक पैन का और सत मुल्य ग्याद करना है दोस्तों पैन का मुल्य ग्याद करना है क्या करना एक पैन का मुल्य ग्याद एक पैन का और सत और सत मुल्य ग्याद करना है और सत मुल्य कुल कितनी है पांसो दस में खरीदें और पांसो दस पूछा है पैस्छ 500 का तो इसका मुलिय और दो से क्या बूला ऑस्ट मुल यदो है तो कितना हो जैगे जाएगा है जीरो में से जीरो गये जीरो और सोला देखेंगे याँ देखेंगे एक में से पांच जाएगा नहीं 11 11 में से पांच की इच्छी इहां पर हो जाएंगे 2 कितने तीन तीन बटा 306 बटा 30 307 307 जीरो में से जीरो गए और यह कितनी बार चला गया 12 बार चला गया तो इसका राइट अनसर क्या हो जाएगा 12 रुपे कितने हो जाएंगे दोस्तों बारा रुपे राइट आंसर क्या हो जाएगा एक पैन का मुल्य और सुत मुल्य कितना रुपा हो जाएगा बारा हो जाएगा क्योंकि एक पैन का मुल्य ग्यात पूछा क्या पूछा मुल्य आप से पूछा है तो पांसो दस आपके पास स्कुल खरीदारी है और 75 आपके पास पैंसिल है इन्टू दोस्य करेंगे टोटल हमारे पास आजेगा कितना आजेगा 150 और पैन हमारे पास 30 है तो देखेंगे 510 में से 150 लेस करेंगे तो 365 65 कितना रुपय आगे 12 रुपय आगे देखें यहाँ पर एक और प्रस्ता है एक वस्तू का करम मुल्य 1200 रुपय है वस्तू सित्र परसंट हाने पे बेचने दोस्तो आपके पास 100 रुपय की वस्तू है अगर आप 37 रुपय हाने में बेचेंगे तो कितने रुपय में बेचेंगे एक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् अब दोस्तों आप सोचेंगे कि सर इतने easy सवाल वया ही easy सवाल नहीं exam के अंदर आप करेंगे ये सवाल भी आप गलत करके आएंगे ये चीज में बता देता हूँ चले अगला questions है एक rail guardi एक थंबा को 12 second में पार करती है यदि rail guardi की चाल 72 km परती घंटा है तो दोस्तों ये kilometer परती घंटा है और हमें पूचा है second के अंदर पूचेंगे तो हम भी इसे क्या करेंगे पर second में बदलेंगे तो 5 बटा 18 तो दोस्तों पर second में अगर हम बदलते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे 18 का भाग इसमें कितनी वार गया 18 का भाग इसमें कितनी वार गया देखिए 18, 18, 18, 36, 36, 36 वो तर कितनी वार गया चार बार दो कितने बची यहाँ पर 20 क्या हुआ 20 अब दोस्तों आपके पास second कितने है 20 into 12 second क्या है 12 second तो इसको गुणा करेंगे बार एक बार बार दो चोईस तो आपके पास में कितना मिटरा जाएगा 240 मिटर कितने हो जाएगी 240 मिटर यह तो आपके पास में चार होगे दोस्तों क्या होगे चार चार आपके पास 20 आगे 20 into 12 second तो आपके पास कितने होगे 240 मिटर 240 मिट्रे की आए रेल गाड़ी की लंबाई हो गए चले देखेंगे यहाँ पर एक और क्यूसंस आप सभी के लिए दोस्तों 141, 186 तथा 231 को कितनी बड़ी बड़ी संख्याओं में से भी बाजित क्या है तो दोस्तों ऐसे प्रस्ना एक्जाम के अंदर पूछे न तो क्या करना है 186 में से 141 लेस कर लेज़ी कितने बचेगे 45 231 में से 186 लेस कर लेज़ी कितने बचेगे 45 231 में से 146 लेस कर लेज़ी कितने बचेगे क्लियर अब दोस्तों क्या करना है इसका मसब क्या है मसब क्या है मसब कितना होगा दोस्तों 45 45 90 का मसब छोटी से छोटी से इंख्या कितनी है 45 तो इसका मसब क्या आ गया 45 हो गया और परते गिसा में 45 की समान हो जाए यह आपका त्राइटा देखिए नेक्स्ट क्यूशन देखिए 750 को ABC को इस परकार से बाटा जाए क्या है A अनुपाद B कितना है 5 अनुपाद 2 तथा B अनुपाद C 7 अनुपाद 13 तो A का भाग क्या है तो इसका सॉलूशन करेंगे पहले A B इसका आप समान कीजी तो देखेंगे 5 अनुपाद 2 और 7 अनुपाद 13 अब इसको कैसे ग्याद करेंगे इसको हम बनाएगे जहट बनें क्या बनेंगे दुस्तों जहट इस परकार से पहले इससे गुणा करो सातुपंजा 35 अनुपाद सादुणी 14 फिर अनुपाद 26 गुणा हो गया तो देखें 35 अनुपाद 14 अनुपाद 26 A अनुपाद B अनुपाद C Yes A अनुपाद B अनुपाद C अब देखें कुल धन आपके पास कितना है कुल धन कुल धन आपके पास है सांसो पच्चास रुपए कुल धन की बात है कुल धन आपके पास कितना है सांसो पच्चास रुपए आपके पास भाग है कितना है कुल धन आपके पास कितना है ये स्कूल धन आपके पास हो गया है अब देखेंगे पूछा एक आइसा तो आपके पास एक आइसा कितना है 35 है तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे 35 इनका योग सभी का योग करेंगे तो कितना आजाएगा सितर क्या 75 क्या जाएगा 75 इनका 750 तो भईया यहां पर आप देखेंगे 35 में से 55 यहां पर 10 बचे तो यहां पर कुल कितने हो जैएगे 350 एक आइसा कितना है 350 कितना 300 अगर दोस्तों आप से पूचता भी का आइसा भी का भाग तो B का भाग कितना है 14 बटा 75 इंटू 75 0 तो यहां दोस्तों आपका B का इसा आजाता 70 का ये भी कितनी वार चला जाएगा 10 वार तो ये B का इसा 140 आजाता C का भाग अगर आपसे पूछते C का भाग तो दोस्तों C का भाग 26 बटा 25 इंटू तो भाईया ये देखिए ये B C का भाग आजाता 40 का 50 का फीचे बचा 10 यापर 260 तो ये आपका क्या आजाता C का भाग तो continue आपको समझ में आगया होगा A का भाग कितना है दोस्तों 350 है B का भाग कितना है 140 है C का भाग कितना है 260 है ये आपके भाग भाग आपसे पूछा क्या A का भाग 350 क्या पूछा 350 Next question देखेंगे अच्छा प्रस्तन है 10 मदों का उस्त असी है जब एक मद को 50 की जग़ सांट किनी जाए तो सही उस्त क्या होगा क्या पूछा वास्त पूछा दूस्तों प्रस्न कामन्ति भी सही को सही करें गलत को गलत करें तो आपके पास सीधा है 100 मद है कितने दस है 10 इंटू 80 कर लीजी तो आपके पास कुल कितना आजाएगा 800 आजाएगा कितना आजाएगा 800 आजाएगा 50 50 जहां 50 लिखनी थे लिखिंग दी हमने कितने यहां का अंतर कितना 10 का आंतर कितने कैक में 10 का यह ज़ि dni तो अब 10 को हम क्या जो ken Weather को कि और फ्रीक हम क्या करेंक बहलेंगे तो Minister 90 कुल से मद हमारे पास कितनी दस तो जीरो से जीरो सेवन पॉइंट नाइं यह आपका प्वाइब रह जाओ अगर आप ऐसे नहीं करते हैं तो आप सीधा कर लीजिए ऐसी यह तो गया दस इंटू असी माइनस पचास प्लस स्दें पचास सई को सई करो तो यहाँ पर साथ माइनस पचास तो यह कोश्टक के लिए हो अराम से आप कर सकते कोई दिक्कत भी नहीं यह कि यह साथ माइनस क्या है तो माइनस का दस हो जाएगा ज्यां हो जाएगा आट्स हो जाएगा तो सेवन्टी नाइन बट्टा टेन राइट टांसवर सेवन्टी नाइन अल्सवर समझ में आ गया देखिए नेक्स्ट कुशन देख एक वैपारी नगद बुगतान पर अंकित मुल्य का 10% तद अनुसार 17% लाग प्राप करता है तो अंकित मुल्य उनकी लागित मुल्य से कितना जादा खर्च किया गया है आपके पास 100 रुपए कितने रुपए दूस्तों आपके पास 100 रुपए कितने रुपए 100 कितने रुपए 100 100 रुपए 10% आज छोट देंगे तो आपके पास कितने रुपए 90 10% आप छोट देंगे तो 90 किस के बरापर 100 के बरापर इसको लाब कमाना तो 117 रुपए आपको पे करने हैं क्या करने 117 रुपए आपको पे करने हैं अब इसका सॉलूशन कर लीजिए 117 इंटू 100 बटा नब देखिए वापी समझे दोस्तों सवाल कह रहा है कि आपके पास में हरकुल रासी एक्स हैं अगर आप 100 रुपए की रासी 90 रुपए में बेचते हो तो आपको 10% छूट मिलता हैं लाब आपको 117 रुपए 100 100 की वस्तों को लाब 17 रुपए कमाएंगे तो आपके पास कुल कितना हो गया 117 रुपए हो गया एक वार जाएगा फिर तीन वार जाएगा इंटू 10 130 कितने होगे दोस्तों 130 आपके होगे अब दोस्तों आपने मानना क्या 100 रुपए तो 100-130 करेंगे तो आके पास 30% क्या जादा हो जाएगा कितना परसंट जादा हो जाएगा 30% आपके पास जीन मुल्या अधिक हो जाएगा रहेट आंसल हो गए 30% लिट चलिके दो 31 सांसद की चुनाओ के लिए लड़ परते हैं चुनाव हैं चुनाव के लिए लड़ पड़ते हैं और लड़ाई भी होती हैं आप सभी को पता है विजिता उमिदवार ने डाले गए कुल मद का 57 परसेंट तो दूस्तों कुल मदों की संख्या आपके पास सो हैं 57 पड़े हैं तो आपके पास 49 यस और ये किसने परतिसत के बराबर हैं बहियाली सज्जार के बराबर कितने हज़ार के बराबर हैं बहियाली सज्जार के बराबर हैं अब पूछा कुल मदों की संख्या पूछिए तो इन दोनों का अंदर कितना है दोस्तों इन दोनों का अंतर है 14 किसके बराबर हैं 100 के बराबर है एक्स 100 के बराबर बहिया एक्स पूछे तो टोटल मद क्या है टोटल मद कितने एक्स तो यह हो गया एक्स तो बराबर हमारे पास कितने है बहिया लीज अब बहिया इसका सॉलुशन बहिया लीज हजार इंटू सो बटा चौदा साद उनी चौदा और साद शंग बहिया लीज तीन एक दो तीन एक दो कितने हो गए तीन लाक मद कितने लाक मद कितने लाक मद कितने लाक मद कितने हो गए बहिया समझ में नहीं एक चीज नहीं दो बार देखिए यहां पर देखिए वापिस एक बार प्रस्न काप देख यहां से सवाल put up होता है यह तब ही तो मैं आपको बार बार कर देखिए आपके पास में total मद की मैं बात करूँ total मद आपके पास x या फिर आप hundred बान सकते हो कितने hundred मान सकते हो अब देखिए total hundred है hundred मैंसे आपको 57 % बोट है तो पीछे कितने बज्चे 43 कितने मुचे 43 अब दोस्तों पूचा है जब इन से कितने अधिके 14 हैं वो किसके बराबर है 42 सजार मदों से क्या हुआ विज्य हुआ क्या हुआ विज्य हुआ तो हमारे पास में कुल मद हमारे पास X है एक्स मद है हमारे पास में कुल कितने एक्स है और हमारे 14 है किसके बराबर है 14 है 100 के बराबर तो हमें कितना 42,000 प्राप्ति करना है तो 42,000 अब ये सेंख्या उपर जाएगी तो 100 और 14 नीचे चले जाएगे अब दोस्तों 14 का भाग या तो 7 का भाग 2 वार दे दीजिए 7 का भाग 6 वार दे दीजिए तो 6,000 और 2 का भाग या पर कितनी 3,000 कितना 3,000 तो 3,000 इंटू 100 कितने हो गई 3,000,000 ये सवाल पूछा है खुल मदों की सिंख्या चले नेक्स्ट क्योशन देखे वेरी इंपोर्टेंट सित्तर तथा 30 की 10 से 2 कर्मिक छूट दी जाती कर्मिक छूट देड़ा दूस्तों कर्मिक छूट देड़ा कितना हो जाएगा सित्तर इंटू 30 बट्टा सो दो जिरो से दो जिरो तो साथ त्री इकिस यस चूट कितने उपर देते हैं हंडेड हंडेड में से 21 लेस गएगा सेवंटी नाइन परसंटेज सेवंटी नाइन परसंटेज चूट जैस तो दोस्तों ये मैट की कलास और हमें जरूर अगर आपको जॉइन करना तो आप हमें जरूर बताए वीडियो को लाइक करेंगे सेर करेंगे अपने सुजाओं देते रहें धन्यवाद